हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। Vikas Bansal Academy के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन। आज की इस वीडियो में बच्चों Static Gk के एक सीरीज शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें आपको रूटीन 15 से 20 क्वेश्चन जो है हर वीडियो के अंदर मिलेंगे Static Gk की, और सारे के सारे क्वेश्चन अलग-अलग टॉपिक पे आधारित होंगे, यानी मिसलेनियस क्वेश्चन होंगे जो कि आपको एग्जाम्स में काफ़ी हद तक जो है यूज़फुल होंगे, हेल्पफुल होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन कि which mosque is called Jhulta Minar, कि किस मस्जिद को झूलता मीनार या शेकिंग मिनरेट्स कहा जाता है। बच्चों ऑप्शन देखिए, सिद्दी बशीर, जामा मस्जिद, चार मीनार और कुतुब मीनार। देखिए सिद्दी बशीर जो मॉस्क है या सिद्दी बशीर जो मस्जिद है ये है अहमदाबाद के अंदर, ठीक है ना। और इसके दो पिलर हैं या कह सकते हैं दो मीनार है, और वो झूलते हुए मीनार है। काफ़ी आश्चर्य का विषय है कि अगर एक मीनार को हिलाते हैं तो थोड़े समय के बाद दूसरी मीनार जो है ऑटोमेटिक अपने आप जो हिलने लगती है। तो ये एक बड़ा ही अच्छा रहस्य है। तो क्वेश्चन आया आपको, किस मीनार को झूलता मीनार कहा जाता है, तो आपने बताना है सिद्दी बशीर मॉस्क, और ये आपने बताना है अहमदाबाद। बच्चों ये जो सिद्दी बशीर मॉस्क जो है ये अहमदाबाद में है, और इसको सिद्दी बशीर नामक एक इंसान के द्वारा इसको उसकी देखरेख में बनाया गया था, लेकिन बाद में उनकी डेथ होने के बाद उनको वहीं दफनाया गया, तो इसको एक मस्जिद का रूप दे दिया गया, ठीक है। और ये सिद्दी बशीर जो था ये स्लेव था, गुलाम था सुल्तान का, जो गुजरात के सुल्तान थे अहमद शाह, और इन अहमद शाह ने ही अहमदाबाद को बसाया था, क्योंकि अहमदाबाद तो अहमद के नाम पे ही जो इस शहर का नाम अहमदाबाद पड़ा। और अहमदाबाद के जो राजा थे अहमद शाह, वो मुजफ्फरियाज जो अगर बात करें डायनेस्टी या जो राजवंश था उसके राजा थे। तो क्वेश्चन है आपको, भारत में किस मीनार, किस मस्जिद को मीनार को झूलता मीनार कहा जाता है, तो आपने बताना है सिद्दी बशीर मॉस्क, और ये अहमदाबाद के अंदर है। अब बात करते हैं जामा मस्जिद। बच्चों ये जो जामा मस्जिद है ये दिल्ली के अंदर है, ठीक है ना। लेकिन इसका जो ओरिजिनल नाम है मस्जिद ए जहानुमा, ठीक है ना, इसका जो नाम है मस्जिद ए जहानुमा इसका नाम है। और इस मस्जिद को 1650 से लेकर 1656 के बीच में इसको बनवाया गया, और इसका जो इनाग्रेशन या उद्घाटन किया था इमाम सैयद अब्दुल गफूर शाह बुखारी ने किया था, जो कि बुखारा सिटी से थे। और ये बुखारा जो सिटी है ये आज के समय में उज्बेकिस्तान में है। आपको ये बुखारा मैं क्यों करवा रहा हूँ, क्योंकि एग्जाम में बुखारा को लेके कई बार क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि ये बहुत सारी जो हेरिटेज साइट्स का एक स्थान है जहाँ पर बहुत सारी हेरिटेज साइट्स हैं, ठीक है ना। और बुखारा आज के समय में उज्बेकिस्तान, जहाँ की कैपिटल है ताशकंद, जहाँ पर भारत के प्रधानमंत्री पंडित सॉरी लाल बहादुर शास्त्री की डेथ हुई थी। और लाल बहादुर शास्त्री के जो है भारत के आज तक एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री है जिनकी मौत भारत से बाहर यानी विदेश में हुई थी। तो आपको क्वेश्चन है, आपको जामा मस्जिद आपने बताना है दिल्ली, उसके बाद बात करें चार मीनार, चार मीनार है बच्चों हैदराबाद के अंदर और कुतुब मीनार है दिल्ली के अंदर। कुतुब मीनार दिल्ली में है और ये जामा मस्जिद और कुतुब मीनार दोनों की दोनों यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है बच्चों। और एक बात और, कुतुब मीनार का जो निर्माण है वो शुरू करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक, जो कि स्लेव डायनेस्टी या गुलाम वंश के संस्थापक थे। और उसके बाद इनकी डेथ हो गई 1210 के अंदर, ठीक है ना। और उसके बाद उनके जो दामाद थे इल्तुतमिश, उन्होंने इस कुतुब मीनार का जो निर्माण था वो कंप्लीट करवाया था। और इल्तुतमिश फादर थे रजिया सुल्तान, जो भारत में बनने वाली पहली महिला सुल्तान थी रजिया सुल्तान, और उनके फादर थे इल्तुतमिश। तो कुतुब मीनार आपको पूछे, आपने बताना है दिल्ली। और फिर एक बार देख लेते हैं कि कौन सी मस्जिद झूलता मीनार कहलाती है, आपने बताना है सिद्दी बशीर मॉस्क, और ये अहमदाबाद में है। अहमदाबाद को अहमद शाह नामक एक राजा ने बसाया था और उसका दामाद था सिद्दी, उसका सॉरी स्लेव था सिद्दी बशीर, और उसने ही इस मस्जिद को बनवाया था, इसलिए इसका नाम पड़ा सिद्दी बशीर मॉस्क। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो पे। Speed and direction of cloud measures by which instrument, यानी अगर बात करें बादलों की स्पीड है और बादलों की जो डायरेक्शन है उसको किस यंत्र से मापा जाता है, ये क्वेश्चन है। तो इसका जो आंसर आएगा नेफोस्कोप, है ना। इससे एक जो रे की लाइक रेज यानी एक किरण निकलती है, लाइट निकलती है, जिससे बादल की डायरेक्शन और बादलों का जो अगर बात करें स्पीड है उसको मापा जाता है। तो क्वेश्चन है ना, speed and direction of cloud किसके द्वारा मेजर किया जाता है, नेफोस्कोप के द्वारा मेजर किया जाता है, यानी बादल मापी यंत्र भी इसको कह, कह सकते हैं। अब बात करते हैं तीन ऑप्शन और है, एमीमीटर। एमीमीटर जो है करंट इन अ सर्किट, यानी सर्किट में से करंट को मापने के लिए इसका यूज किया जाता है एमीमीटर का। बैरोमीटर जो है एयर प्रेशर मापा जाता है, ठीक है ना। और एयर प्रेशर या वायु दाब मापने का मेन मकसद क्या होता है, वेदर का पता लगाना, मौसम का पता लगाना कि मौसम कैसे रहेगा कैसे नहीं रहेगा, ठीक है। मौसम का जो अनुमान है वायु दाब के आधार पर लगाया जाता है और एयर प्रेशर मापने का जो यंत्र है, इंस्ट्रूमेंट है, उसको बैरोमीटर कहते हैं। आगे बढ़ते हैं हाइग्रोस्कोप बच्चों। हाइग्रोस्कोप देखो, humidity in the air, air के अंदर जो ह्यूमिडिटी है उसको मापने के लिए हाइग्रोस्कोप का यूज किया जाता है। आपको एक क्वेश्चन और आ सकता है नेफोफिलिया, कि नेफोफिलिया किसे कहते हैं, तो आपने बताना है पर्सन who loves cloud, ठीक है ना। बादल प्रेमी व्यक्ति को, यानी एक ऐसा इंसान जो बादलों को बहुत प्रेम करता है, बहुत पसंद करता है बादलों को, उसको कहा जाता है नेफोफिलिया। और ये आपको इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर वन वर्ड के अंदर काफ़ी काम भी आ सकता है और एसएससी एग्जाम में आपको एज अ जीके काम आ सकता है। तो क्वेश्चन आया आपको nephophilia, a person who loves cloud. चलिए क्वेश्चन नंबर तीन पे आते हैं।
Who was called Zinda Pir in Mughal time, यानी मुगल टाइम के अंदर किसको जिंदा पीर कहा जाता है, ठीक है। अब एक बात बच्चों, ये क्वेश्चन स्टेट बैंक के जो एग्जाम है या एसएससी है उसमें बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है और इवन केबीसी में भी ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। जिंदा पीर, जिंदा पीर मुगल जो शासक था औरंगजेब, उसको कहा जाता है, क्योंकि वो सुन्नी धर्म को मानता था और उसके अलावा बात करें वो बहुत ही क्रूअल था, ठीक है ना, इसलिए इनको जिंदा पीर कहा जाता है। और ये औरंगजेब जो थे वो शाहजहां के बेटे थे, ठीक है, औरंगजेब शाहजहां के बेटे थे और जो शाहजहां थे वो जहांगीर के बेटे थे और जहांगीर अकबर के बेटे थे और अकबर हुमायूं के बेटे थे और जो हुमायूं है वो हुमायूं जो है वो बाबर के बेटे थे और बाबर जो है वो फाउंडर है मुगल डायनेस्टी का इंडिया के अंदर। बात आई ना कि मुगल डायनेस्टी की स्थापना, तो आपने बताना है मुगल डायनेस्टी की स्थापना बाबर ने करी थी। अब देखते हैं जिंदा पीर कहा जाता है औरंगजेब, और ये मुगल एम्परर में अगर बात करें छवें नंबर का रूलर था और इसको आलमगीर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है ना, इसको आलमगीर के नाम से भी जाना जाता है। और इन्होंने साउथ के अंदर, है ना, जो औरंगाबाद है महाराष्ट्र में, वहाँ पर एक मकबरा बनाया जिसका नाम है बीबी का मकबरा। और बच्चों इसको मिनी ताजमहल भी कहा जाता है, ठीक है, सेकंड ताजमहल या मिनी ताजमहल क्या कहा जाता है, क्यों? क्योंकि ये ताजमहल की ब्लाइंडली जो इमिटेशन है या अंधाधुंध नकल की गई है, बिल्कुल वैसा ही बनाया गया जैसा ताजमहल है, ठीक है। तो जो सेकंड ताजमहल है या मिनी ताजमहल कहा जाता है बीबी का मकबरा, और ये औरंगाबाद महाराष्ट्र में है और इसको बनाया गया था। और इसकी औरंगजेब की जो पत्नी थी दिलरास बानू बेगम, इसकी पहली और चीफ पत्नी थी जिसका नाम था दिलरास बानू बेगम, और मरणोपरांत उसका नाम रखा गया राबिया उद दौरानी, ठीक है ना। और बीबी के मकबरे को कहा जाता है ताज ऑफ the Deccan, यानी दक्षिण का इसको ताजमहल या ताज भी कहा जाता है। तो क्वेश्चन आ सकता है जिंदा पीर किसको कहा जाता है, तो आपने बताना है औरंगजेब को कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, which mountain range divide the North India and the South India. अब भारत को नॉर्थ और साउथ में से एक ऐसी रेंज, माउंटेन रेंज जो डिवाइड करती है, है ना, जो दोनों को डिवाइड करती है, उस माउंटेन, देखो हिमालयाज तो है नहीं, क्योंकि हिमालयाज तो बिल्कुल नॉर्थ के अंदर है, तो इसका जो आंसर आएगा विंध्याज आएगा, ठीक है। विंध्याचल कह सकते हैं, विंध्याज इसको माउंटेन रेंज कह सकते हैं, और ये कवर करते हैं भारत के मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, उत्तर प्रदेश और बिहार। और ये वो माउंटेन रेंज है जो भारत को इक्वली या कह सकते हैं नॉर्थ और साउथ को डिवाइड करती है। हिमालयाज जो है बच्चों वर्ल्ड की सबसे जो बात कर सकते हैं कि जो हाईएस्ट माउंटेन रेंज है वो है हिमालयाज, और सबसे पुरानी है अरावली, और सबसे लॉन्गेस्ट जो है अगर बात करें एंडीज, ठीक है ना, जो एंडीज है वो सबसे पुरानी, सबसे जो लंबी माउंटेन रेंज है, सबसे हाईएस्ट जो है वो हिमालय है, और सबसे अगर पुरानी ओल्डेस्ट बात करें तो अरावली जो, अ, पर्वत श्रृंखला या माउंटेन रेंज है। और साउथ और नॉर्थ इंडिया को जो बांटती है उसका नाम है विंध्यास, और ये भारत के मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, उत्तर प्रदेश और बिहार को कवर करती है। और इसकी जो हाईएस्ट पीक है इसको गुडविल पीक या सद्भावना पीक कह-, कहा जाता है, और ये मध्य प्रदेश के अंदर है। और एक बच्चों क्वेश्चन इसके रिगार्डिंग और भी आ सकता है, सद्भावना डे या हार्मनी डे कब मनाया जाता है? आपने बताना है 20 अगस्त, ठीक है। सद्भावना डे पूछे आपने बताना है 20 अगस्त, क्योंकि 20 अगस्त 1944 को, आ, राजीव गांधी का जन्म हुआ था और उनकी जो बर्थ एनिवर्सरी है उसको मनाया जाता है सद्भावना डे या हार्मनी डे कहते हैं, और ये मनाया जाता है हर साल 20 अगस्त को। अब क्वेश्चन आए 5 पे, बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, Which Indian state has the largest forest area? किस इंडियन स्टेट का जो फॉरेस्ट एरिया सबसे लार्जेस्ट है? आपने अगर फॉरेस्ट एरिया की साथ बात करें ना तो आपने बताना है मध्य प्रदेश। अब इसके कुछ और डाटा देखते हैं जिसको आप सभी स्टूडेंट ने ध्यान से देखना है, परसेंटेज के हिसाब से भी अलग डाटा है, ठीक है ना, और अगर इंक्रीज हुआ है जिस स्टेट में वो अलग डाटा है। देखिए भारत का जो कुल है 24.56% एरिया है वो फॉरेस्ट कवर है, जो डाटा 2019 दिसंबर में प्रकाशित हुआ, ठीक है। और इस डाटा के अकॉर्डिंग भारत का 24.56% एरिया है फॉरेस्ट कवर है। अगर बात करें इन टर्म्स ऑफ एरिया कि किस स्टेट का जो ज़्यादा एरिया है या एरिया वाइज, जैसे भारत का सबसे बड़ा स्टेट है राजस्थान, उस हिसाब से अगर एरिया वाइज करें तो सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट कवर है मध्य प्रदेश का, और सेकंड नंबर पे है अरुणाचल प्रदेश। अगर ये बात करें in terms of increase in forest cover, 2017 में जब डाटा, अ, पब्लिश हुआ और 2019 में, यानी इन दो सालों के अंदर सबसे ज़्यादा किस स्टेट का फॉरेस्ट एरिया इंक्रीज हुआ है, तो इसका आंसर आएगा कर्नाटका। और in terms of percent of their total geographical area, अगर मैं इस क्वेश्चन को समझना आप सारे, जैसे मध्य प्रदेश है, ठीक है ना, अगर मध्य प्रदेश को और, अ, इन, अ, करेंगे कंपेयर, अ, अ, मिजोरम को, तो एरियाज में काफ़ी फर्क है। मध्य प्रदेश, अ, बड़ा है और मिजोरम जो है छोटा है, लेकिन मिजोरम का जो 85% एरिया है वो फॉरेस्ट कवर है, ठीक है ना। अगर परसेंटेज के हिसाब से देखें तो बात है, अ, मिजोरम सबसे ज़्यादा है, पचासी पॉइंट इकतालीस परसेंट एरिया जो मध्य मिजोरम का है वो फॉरेस्ट कवर है, और अरुणाचल का 79.63%, यानी तीनों डाटा आपने याद रखने हैं। In terms of area Madhya Pradesh, in terms of increase in forest cover Karnataka, in terms of percent in their total geographical area ये आपने बताना है मिजोरम। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 6 पे।
The power to increase the number of जजेस in the Supreme Court of India is vested in, यानी सुप्रीम कोर्ट में जो जजेस है उनकी संख्या कौन बढ़ा सकता है? तो बच्चों भारत में ये संख्या बढ़ा सकता है पार्लियामेंट, ठीक है ना, संसद है या जो पार्लियामेंट है वो बढ़ा सकता है। आप सभी को पता है कि भारत का जो सुप्रीम कोर्ट है ये बना था 28 जनवरी 1950, ठीक है। इससे पहले इसका नाम था फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया, जिसकी स्थापना 1 अक्टूबर 1937 को हुई। अब इसके जो चीफ जस्टिस है उनका नाम है शरद अरविंद बोबड़े और ये thirty seven, forty seven number के चीफ जस्टिस है, ठीक है। अब देख के बात करें कि जो हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में जजेस को कौन बढ़ा सकता है, तो आपने बताना है पार्लियामेंट। और 2019 में भी इनकी संख्या बढ़ाई गई है। जब ये बना था सुप्रीम कोर्ट उस समय संख्या थी 8 1950 में और 11 हुई 1956 में। उसके बाद संख्या बढ़ाकर 14 कर दी गई 1960 के अंदर, फिर संख्या 18 कर दी गई 1978 के अंदर, फिर 26 कर दी गई 1986 के अंदर और 31 कर दी गई 2008 में, और अब 2019 में इसकी संख्या कर दी गई 34, जिसमें 33 जजेस होते हैं और एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, ठीक है ना। ये इसका आंकड़ा होता है 33 दो जजेस हैं और एक है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। तो आप पूछे ना आपको सुप्रीम कोर्ट में टोटल जजेस ऑफ संख्या, टोटल जजेस की संख्या include chief justice of India, फिर बताना है 34 और एक्सक्लूड पूछे फिर आपने बताना है 33। चलिए क्वेश्चन नंबर 7 पे आते हैं बच्चों। नेपियर जो म्यूजियम है ये located in which Indian state. बच्चों नेपियर जो थे वो एक गवर्नर थे मद्रास के, ठीक है ना, जो मद्रास प्रांत था पहले अंग्रेजों के समय में, उस प्रांत के गवर्नर थे और उनके नाम पे एक म्यूजियम बनाया गया, नेपियर म्यूजियम। और ये आपने बताना है केरला, केरला की जो कैपिटल है तिरुवनंतपुरम है ना, वहां पर ये म्यूजियम बनाया गया Napier museum. It was named on Lord Napier the governor of Madras, ठीक है ना। और ये मद्रास के गवर्नर रहे थे 1866 से 1872। और ये जो बना हुआ है म्यूजियम ये तिरुवनंतपुरम केरला में बना हुआ है। अब आपको एक क्वेश्चन और पूछ सकता है, the Indian museum is the oldest and largest in India located in Kolkata. India का सबसे बड़ा और सबसे पुराना म्यूजियम आपने बताना है इंडियन म्यूजियम, और ये इंडियन म्यूजियम है कोलकाता में, इसकी स्थापना 1814 में की गई थी, ठीक है। उसके अलावा सलारजंग म्यूजियम आए, आपने बताना है हैदराबाद, ठीक है। अगर आया आपको सलारजंग म्यूजियम कहाँ पे है, आपने बताना है बच्चों हैदराबाद। चलिए क्वेश्चन नंबर 8 पे आते हैं कि जो स्वेज कैनाल कौन से दो महासागरों को या समुद्रों को जोड़ती है। अब देखो रेड सी और मेडिटेरियन सी यानी लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ती है। इसका ये एक आर्टिफिशियल कैनाल है बच्चों। इसको बनाने का मेन मकसद क्या था, जैसे समुद्री यात्रा के दौरान कोई भी कंटेनर लेके जो जहाज जाता है, है ना, समुद्री जहाज जाता है, तो ऐसे में उसको घूमकर बहुत ज़्यादा दूरी तय करनी पड़ती, ठीक है। इसलिए इन्होंने शॉर्टकट बनाया और लैंड से एक नहर निकाल दी जिसके अंदर से जो जहाज है, यानी समुद्री जहाज, सामान ढोने वाले जो जहाज है, व्यापारिक जहाज है, वो जो दूरी इनको 10-15 दिनों में तय करनी पड़ती, वो इस नहर के माध्यम से वो कुछ एक घंटों में तय कर लेते, ठीक है। तो क्वेश्चन आया आपको, स्वेज कैनाल है कौन से दो सागरों को जोड़ती है, Red Sea and Mediterranean Sea, है ना। और ये स्वेज जो कैनाल है ये एक सौ तिरानवे किलोमीटर लंबी है और ये इजिप्ट के अंदर है बच्चों, और इजिप्ट की कैपिटल है कायरो और यहाँ की करेंसी है पौंड, ठीक है ना। अगर यहाँ की करेंसी पूछे ना आपने पौंड बताना है। क्वेश्चन नंबर नाइन पे आओ सारे। Where is the headquarter of Indira Gandhi National Forest Academy. अब ये नेशनल फॉरेस्ट एकेडमी का हेडक्वार्टर है देहरादून के अंदर, ठीक है। आपको ये करवाया भी गया था इंडिया की फॉरेस्ट सिटी, तो आपने बताया था देहरादून, तो इसका जो आंसर आएगा देहरादून आएगा। अब देखो ये जो वर्क करता है ministry of environment and forest के अंडर वर्क करता है। अब क्वेश्चन आ सकता है इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट्री या फॉरेस्ट कब मनाया जाता है? 21 मार्च को मनाया जाता है। अगर इंटरनेशनल या वर्ल्ड डे ऑफ फॉरेस्ट आए ना, आपने 21 मार्च बताना है, और वर्ल्ड पोइट्री डे आए तो आपने बताना है 21 मार्च, यानी दोनों के दोनों जो डेज है ये 21 मार्च को मनाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 पे आ जाओ। Which volcano is called the light pillar of Mediterranean Sea, यानी भूमध्य सागर का लाइट पिलर या लाइट हाउस किस वॉल्केनो को कहा जाता है? आपने बताना है स्ट्रोम्बली, ठीक है। स्ट्रोम्बली एक छोटा सा आइलैंड है बच्चों, और ये जो है ना एक एक्टिव वॉल्केनो है जिसमें लगातार विस्फोट होते रहते हैं, ठीक है, जिसके कारण उस समुद्र में लगातार जो लाइट का या प्रकाश बना रहता है, जिसके कारण इसको लाइट हाउस कहा जाता है मेडिटेरियन सी या भूमध्य सागर का, ठीक है। तो इस अगर एक क्वेश्चन और आ सकता है आपको कि माउंट एटना और स्ट्रोम्बली कहाँ पे है, तो आपने बताना है इटली के अंदर है, और इटली की कैपिटल रोम है बच्चों, और करेंसी है यूरो। और देखो वर्ल्ड का सबसे छोटा जो देश है एरिया वाइज और पॉपुलेशन वाइज, उसका नाम है वेटिकन सिटी बच्चों। और वेटिकन सिटी रोम के अंदर बना हुआ एक टाउन है जिसको एक देश घोषित कर दिया गया, तो ये रोम में है वेटिकन सिटी, जो वर्ल्ड का सबसे छोटा देश है एरिया वाइज और अगर बात करें पॉपुलेशन वाइज, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which is Asia's longest river. देखो एशिया की लॉन्गेस्ट रिवर, वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट रिवर है नील, और एशिया की है यांगजे कियांग रिवर, और यांगजे जो है चाइना में है बच्चों, ठीक है। वर्ल्ड में इसका तीसरा नंबर है, और चाइना के अगर मैं बात करूं तो चाइना की भी सबसे लंबी रिवर है, एशिया एशिया की सबसे लंबी रिवर है, और वर्ल्ड में इसका तीसरा नंबर है नील, उसके बाद में अमेजन, और तीसरा जो नाम है यांगजे रिवर का आता है। और इसकी जो लंबाई है तिरसठ सौ किलोमीटर लंबी है। और गंगा रिवर इंडिया की सबसे लंबी रिवर है, नील वर्ल्ड की सबसे लंबी रिवर है, और कोसी को सोरो ऑफ बिहार कहा जाता है, ठीक है ना। यहाँ पर एक येलो रिवर है चाइना के अंदर जिसको हुआंग ही रिवर कहा जाता है और उसको सोरो ऑफ चाइना कहा जाता है, क्योंकि चाइना में इसके कारण बहुत सारा डिस्ट्रक्शन या विनाश होता है, जिसके कारण इसको कहा जाता है सोरो ऑफ चाइना। चलिए, गंगा भारत की सबसे लंबी है, कोसी को बिहार का अशोक कहा जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह पे आइए। ग्वांगजू प्राइज ये दिया जाता है ह्यूमन राइट्स के लिए और किस देश के द्वारा दिया जाता है आपने बताना है, साउथ कोरिया, ठीक है। ह्यूमन राइट्स के लिए दिया जाता है साउथ कोरिया में, प्राइज का नाम है ग्वांगजू। साउथ कोरिया की कैपिटल सियोल है और यहाँ की करेंसी वॉन है। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह पे आइए। कामेंग और दियोमाली एलिफेंट रिजर्व है और ये कहाँ पे है? देखो कामेंग एक डिस्ट्रिक्ट है और दियोमाली ये जो है, जो रिवर अगर मैं बात करूं रिवर भी है कामेंग, और ये है अरुणाचल प्रदेश के अंदर एलिफेंट रिजर्व है कामेंग और दियोमाली, ये दोनों के दोनों आपने बताने हैं अरुणाचल प्रदेश। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे आओ बच्चे, विश्वा भारती यूनिवर्सिटी कहाँ पे है? बच्चों विश्वा भारती यूनिवर्सिटी शांति निकेतन में है। शांति निकेतन जो है वो आपने बताना है वेस्ट बंगाल में, और इसको जो बनाया था विश्वा भारती को रविंद्रनाथ टैगोर ने बनाया था और शांति निकेतन को इस्टेब्लिश किया था महर्षि देवेंद्रनाथ टैगोर, और महर्षि देवेंद्रनाथ टैगोर ने बनाया था जो इसको शांति निकेतन को, और यहाँ पर जो यूनिवर्सिटी विश्वा भारती और उसको बनाया था उनके बेटे रविंद्रनाथ टैगोर ने। और यहाँ के चांसलर इंडिया के प्राइम मिनिस्टर होते हैं। अगर यहाँ के चांसलर पूछे ना आपने बताना है इंडिया के प्राइम मिनिस्टर। और ये शांति निकेतन वेस्ट बंगाल में है और वेस्ट बंगाल की कैपिटल कोलकाता है बच्चों। चलिए आज के लास्ट क्वेश्चन पे, Buckingham Canal is declared national waterway in which state of India? ये किस भारतीय स्टेट में? देखो बच्चों ये जो कैनाल है काफ़ी लंबी कैनाल है बकिंघम कैनाल, और ये आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु को कवर करती है, ठीक है। तो आपने इसका आंसर बताना है चार नंबर। और ये वाटरवे, नेशनल वाटरवे क्या होता है कि पानी के अंदर कि कुछ ऐसे रास्ते बनाने जिनके द्वारा से व्यापार किया जा सके, बोट या जो शिप है उनके द्वारा जो सामान है या गुड्स है उनको ट्रांसपोर्ट किया जा सके, उसको वाटरवे बोला जाता है। और इसको डेवलप किया गया inland waterway authority of India के द्वारा और उसका हेडक्वार्टर है नोएडा में। तो उम्मीद है बच्चों आज जितने भी क्वेश्चन किए हैं आप सारे स्टूडेंट कर पाओगे। अच्छे से इस वीडियो को देखना, उसके बाद में कल जो है इसके पार्ट टू के साथ आपको मिलते हैं। धन्यवाद।